नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel nursing school में। तो दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। दोस्तों तो आपके लिए R M L और S G P G I की इंपॉर्टेंट क्लास लेकर आ चुकी हूँ। Important and best M C Qs आपके लिए हैं दोस्तों। वीडियो को एंड तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, टाइम को वेस्ट ना करते हुए। तो पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, जैसा कि सामने ही लिखा हुआ है, When perform the colostomy irrigation, the nurse insert the catheter into the stoma. अब बोला है कि पेशेंट की जब कोलोस्टमी होती है, कोलोस्टमी ओपनिंग होती है कोलोन में, ठीक है, कोलोन में एक ओपनिंग बनाते हैं जिसे हम बोलते हैं कोलोस्टमी, और उस कोलोस्टमी को इरिगेशन परफॉर्म करना है, ठीक है। तो जो स्टोमा है, स्टोमा किसे बोलते हैं? वो जो ओपनिंग होती है स्टमक में, एब्डोमन में हमारे जो ओपनिंग होती है कोलोस्टमी की, उसे बोलते हैं हम स्टोमा। स्टोमा के थ्रू ही कैथेटर को अंदर, दिखाती हूँ, कैथेटर को अंदर इंसर्ट करना होता है कोलोस्टमी को इरिगेट करने के लिए, ठीक है दोस्तों। I hope आप समझ गए होंगे, ठीक है। अब बोला है कितना, कितनी लेंथ जो है इंसर्ट करनी होगी। चार ऑप्शन दिए गए हैं। आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, आप नीचे देख सकते हैं, जिसमें लिखा है दस सेंटीमीटर या चार इंच भी बोल सकते हैं। इंपॉर्टेंट मेजरमेंट है, याद ज़रूर रखिएगा दोस्तों, मुश्किल है, आप नोट्स में नोट डाउन कर सकते हैं, जिसको आप डेली रिपीट एक बार दिन में याद करेंगे तो आपको ये मेजरमेंट याद हो जाएगा, ठीक है। तो टेन सेंटीमीटर या फोर इंचेस बोल सकते हैं। Next question is, a patient is to have enema to reduce the flatus, the rectal catheter should be inserted up to mark. यहाँ पे बोला है कि पेशेंट को क्या है, फ्लैटस रिड्यूस करना है, उसके लिए रेक्टल कैथेटर अंदर इंसर्ट करना है। अब रेक्टल कैथेटर को इंसर्ट करना है तो कितना रेक्टल कैथेटर हम इंसर्ट करेंगे? चार ऑप्शन है। राइट आंसर आपका जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर ए है, जिसमें दिया गया है पंद्रह सेंटीमीटर या छः इंच बोल सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए आप देख सकते हैं, पंद्रह सेंटीमीटर और छः inch. Next question, physician order the rectal tube to help a patient to relieve the abdominal distension. To achieve the maximum effectiveness, the nurse should leave it for the period of. अभी आप बोला कि फिजिशियन ने ऑर्डर किया है rectal tube to relieve the patient abdominal distension. Patient को एब्डोमिनल डिस्टेंशन है, जिसकी वजह से डॉक्टर ने ये रिकमेंड किया है कि रेक्टल ट्यूब को इंसर्ट करना है रेक्टली, ठीक है। अब to achieve the maximum effectiveness, अब मैक्सिमम इफेक्टिवनेस को अचीव करना है तो रेक्टल ट्यूब को अपने लोकेशन पे कितनी देर के लिए छोड़ सकते हैं, मैक्सिमम टाइम पूछा है कि मैक्सिमम इफेक्टिवनेस जो होगी कितनी देर तक छोड़ने में मिलेगी पेशेंट को। राइट आप, आपका जो ऑप्शन है वो है बी, जिसमें लिखा है forty five minutes and this allowed the adequate time for gas to escape. Forty five minute जो है मैक्सिमम है, ठीक है।
To allow the adequate time for gas to escape. Next question आपका है, while administering the enema maximum safe height at which the container of fluid can be held. अब अनीमा एडमिनिस्टर करना है तो अनीमा की जो केन है उसकी जो मैक्सिमम सेफ हाइट रहेगी फ्लूइड को एडमिनिस्टर करने के लिए वो कितनी रहेगी। चार ऑप्शन आप देख सकते हैं, आपका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी जो कि है पैंतालीस सेंटीमीटर या अट्ठारह इंच भी बोल सकते हैं इसे हम। Next question, patient has peptic ulcer disease and he would describe the associated pain as. Patient को पेप्टिक अल्सर डिजीज है तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, ये टाइप ऑफ पेन है, तो पेशेंट किस टाइप का पेन एसोसिएट करके आपको बताएगा कि इस टाइप का पेन हो रहा है, ठीक है। तो पेप्टिक अल्सर में किस टाइप का पेन होता है, चार ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट है, groaning pain relieved by food. आपका ग्रोनिंग पेन होगा जो कि फूड को लेने के बाद ही रिलीव्ड होगा, मतलब कि अगर पेन हो रहा है और अगर आपने फूड इंटेक कर लिया तो पेप्टिक अल्सर में क्या होता है, फूड इंटेक करने से पेन रिलीफ हो जाता है, ठीक है, groaning pain. Next question, a pancreatic pseudocyst. एक पेनक्रियाटिक स्यूडोसिस्ट है वो क्या है, चार ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी उसको बोलेंगे a cyst that contain the necrotic tissue and blood. वो सिस्ट जिसमें नेक्रोटिक टिश्यू और ब्लड कंटेन होते हैं उसको बोलते हैं pancreatic pseudocyst. Okay, next question है आपका, a health teaching program for the patient who had the gastrectomy. अब गैस्ट्रेक्टिक गैस्ट्रेक्टमी का मतलब ही यही है रिमूवल ऑफ स्टमक, स्टमक जो है उसका रिमूवल हो जाएगा तो उसे बोलेंगे गैस्ट्रेक्टमी। के बाद पेशेंट को हेल्थ टीचिंग प्रोग्राम है, ठीक है, उसमें क्या क्या इंक्लूड करेंगे पेशेंट में, चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको, आपका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर डी है। उसमें ये लिखा है कि आपको बताना है explain about dumping syndrome and how to limited. Dumping syndrome के बारे में बताना है, because आपको मैं बताऊं गैस्ट्रेक्टमी के बाद होने वाली जो कॉम्प्लिकेशन है वो होती है डंपिंग सिंड्रोम। तो पेशेंट को आपको पहले से ही उस कंडीशन को एक्सप्लेन करनी है अबाउट डंपिंग सिंड्रोम क्या होता है, क्यों होता है, कैसे कंट्रोल करना है, ठीक है, how to limited, ये सब आपको बताना है, ठीक है। Next question, a patient with hiatus hernia complain the difficulty in sleeping. Hiatus hernia है पेशेंट को और वो क्या कंप्लेन कर रहा है कि उसको स्लीपिंग में डिफिकल्टी है। The appropriate nursing intervention will be, तो जो अप्रोप्रिएट इंटरवेंशन रहने वाले हैं वो क्या रहने वाले हैं इन चार ऑप्शन में से बोलेगा। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, drink the glass of water before bed time, eliminate the carbohydrate in the diet, administer the antacid and make the patient to sleep on two to three sleep two to three pillows. Right answer option number D है। पेशेंट को बोलेंगे दो से तीन पिलो में सोना है, जिससे क्या होगा, sleeping on the pillow raise the upper torso and prevent the reflux. Upper torso मतलब अपर जो ट्रंक होता है पेशेंट का, अपर ट्रंक चेस्ट जिसे बोलते हैं, ये क्या होगा, रेज हो जाएगी, जिसकी वजह से रिफ्लेक्स प्रिवेंट होगा और पेशेंट को स्लीपिंग में डिफिकल्टी नहीं होगी। Next question is Post operative care for the patient who had hemorrhoidectomy and should include the. अब पेशेंट का हेमरॉइडेक्टमी हुआ है, आप देख सकते हैं हेमरॉइडेक्टमी क्वेश्चन में दिया गया है। Hemorrhoidectomy means removal of haemorrhoids, haemorrhoids को कट एंड रिमूव किया गया है। और ऑपरेशन के बाद जो पेशेंट है वो पोस्ट ऑपरेटिव केयर कहलाएगा। तो आफ्टर हेमरॉइडेक्टमी पेशेंट की पोस्ट ऑपरेटिव केयर में क्या इंक्लूड करना है? Occlusive dressing to area, administer the enema to promote defecation, administer the laxative and stool softener and no special care needed. Right answer आपका है ऑप्शन नंबर सी। आपको क्या करना है, पेशेंट को लैक्सेटिव और स्टूल सॉफ्टनर को एडमिनिस्टर करना है as prescribed by doctor because to avoid the straining, ताकि पेशेंट डेफिकेशन में स्ट्रेनिंग ना प्रोड्यूस करें। ठीक है, next question is a patient complain the cramps during the colostomy irrigation. Colostomy की इरिगेशन हो रही है, उस टाइम पे पेशेंट कंप्लेन कर रहा है कि उसे क्रैम्प्स आ रहे हैं, तो क्या करना होगा? चार ऑप्शन आपके सामने है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट है, कैथेटर को कुछ मिनट के लिए, जैसे कि लिखा है clamp the catheter for few minutes, few minutes के लिए क्लैम्प को, कैथेटर को क्लैम्प कर देना है, मतलब रोक देना है, ठीक है, कुछ मिनट्स के लिए। Next question, the lab test that indicate the cirrhosis of liver is compromised and neomycin might be helpful is. अब यहाँ पे बोला है कि एक लैब टेस्ट है जो इंडिकेट कर रहा है cirrhosis of liver and is compromised, और जो कि कॉम्प्रोमाइज्ड है, and neomycin might be helpful. अब जो नियोमाइसिन है वो हेल्पफुल होगी किसमें? चार ऑप्शन है। Option number A ammonia level आपका राइट आंसर है। अब नीचे देख लेते हैं क्या लिखा है। Neomycin reduce the ammonia level and bacteria in the intestine, because जो नियोमाइसिन है वो अमोनिया की लेवल को डिक्रीज़ करेगा और साथ ही साथ बैक्टीरिया जो है इंटेस्टाइन में उसे भी कम करेगा। ठीक है, अब यहाँ पे मैं आपको बताऊँ सिरोसिस ऑफ लीवर में पेशेंट को लैक्टुलोज भी दिया जाता है अमोनिया की लेवल को कम करने के लिए, लेकिन ऑप्शन में यहाँ पे नियोमाइसिन लिखा है तो आप यहाँ पे अमोनिया के लेवल को कम करने के लिए नियोमाइसिन देंगे, और लैक्टुलोज भी हेल्पफुल है to reduce the ammonia level. Okay, next question, which of the following is essential for absorption of fat solution vitamin in the intestine. जो फैट सॉल्यूशन सॉल्यूबल विटामिन्स होते हैं तो इंटेस्टाइन में कौन हेल्प करेगा फैट सॉल्यूबल विटामिन्स को एब्जॉर्ब करने के लिए? चार ऑप्शन है, राइट आंसर आपका है option number A bile salt. जो बाइल सॉल्ट्स होते हैं जो कि बाइल में प्रेजेंट होते हैं वो हेल्प करते हैं फैट सॉल्यूबल विटामिन्स को एब्जॉर्ब करने में। Next question, the Turner sign. जो टर्नर साइन है वो क्या है?
Next option number B आपका है bluish discoloration of flank. Dis flanks का ब्लूइश डिस्कलरेशन हो जाना ही कहलाता है टर्नर साइन, जो कि एक कंडीशन है for the pancreatitis. Next question, a woman in labour is receiving the antibiotic and she suddenly complained trouble breathing, weakness and nausea. The nurse should recognize that these symptoms, these signs are usually indicate of impending of। अब बोला है एक लेबर में लेडी है, ठीक है, लेबर में है जिसको एंटीबायोटिक चल रही है और सडनली उसको ब्रीथिंग में ट्रबल हो रहा है, वीकनेस और नोजिया फील हो रहा है, तो नर्स क्या सोचेगी, मतलब नर्स को पता होना चाहिए कि ये किसके साइंस हैं ड्यूरिंग एंटीबायोटिक। तो आपका right answer option number C है एनाफाइलैक्सिस, because उसको एंटीबायोटिक रिएक्शन हो रहा है, ठीक है, एनाफाइलैक्सिस है, ऑप्शन नंबर सी आपका राइट है। Next is what is the term used for high pitch musical sound in the client during respiratory assessment. Respiratory assessment चल रहा है और उस टाइम पे पेशेंट के लंग्स में जो है हाई पिच म्यूजिकल साउंड सुनाई दे रहा है और इस कंडीशन को हम बोलेंगे ऑप्शन नंबर बी वीजिंग, ठीक है, जो कि अस्थमा में प्रेजेंट रहता है, wheezing. Next, the goal of nursing is to put the patient in the best condition for the nature to act upon him and this was stated by. चार ऑप्शन आपके सामने है और बोला गया है इन चारों में से किसने ये स्टेट किया था कि जो नर्सिंग का जो गोल है वो ये गोल रहता है कि वो जो पेशेंट है उसको बेस्ट कंडीशन में पुट करना है for the nature to act upon him, ठीक है। ये जो स्टेट किया था ये क्या था, option number D Florence Nightingale जो है उन्होंने ये स्टेट किया था। Next question, nursing is a diagnosis and the treatment of human response to health and illness. और जो डेफिनेशन है किसके द्वारा दी गई है, फिर से पढ़ के बताती हूँ। Nursing is the diagnosis and the treatment of human response to health and illness and this definition was given by American American Nursing Association in nineteen ninety five. Which of the following is known to have a role in wound healing? Wound healing में कौन से विटामिन का मेन की रोल है? आपका right answer option number C है, vitamin C. Next question, vitamin C किस में पाया जाता है? आप सभी को पता होगा सिट्रस फ्रूट्स जो होते हैं, खट्टे फल जिसे बोलते हैं, जिसे कि आप बोल सकते हैं नींबू, आंवला, ठीक है, संतरा, मौसमी, ये जो फल है इन सब में विटामिन सी काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं। Next question, due to release of adrenocortical steroids by the stress. अब स्ट्रेस के टाइम पे जो स्टेरॉइड हार्मोन्स हैं जिसे हम बोलते हैं एड्रेनोकॉर्टिकल, अब ये रिलीज हो रहे हैं, ठीक है। The patient who has have undergone extensive prolonged surgery are likely to develop the depletion of. अब एक पेशेंट है जो कि प्रोलॉन्ग सर्जरी के लिए जाने वाला है, ठीक है, अंडरगॉन, ठीक है, Who have undergone, ठीक है, तो जा चुका है प्रोलॉन्ग सर्जरी के लिए, अब उस पेशेंट का जो है एड्रेनोकॉर्टिकोस्टेरॉइड हार्मोन रिलीज हो रहा है, तो उसकी वजह से पेशेंट में किसका डिप्लीशन देखने को मिलेगा? देखने को मिलेगा potassium, because adrenocortical steroid hormone क्या करेगा, वो पोटेशियम का डिप्लेशन डेवलप करता है, जो कि स्ट्रेस में भी रिलीज होता है। ठीक है, आपका right answer option number B है potassium. Next question, according to Maslow hierarchy of human needs the highest level. चार ऑप्शन आपके सामने है और बोला गया है कि मैस्लो हायरार्की के अकॉर्डिंग जो ह्यूमन नीड्स का हाईएस्ट लेवल है वो क्या है। आपके सामने पांच ऑप्शन है। आपका राइट आंसर है सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, जो कि आपके टॉप मोस्ट पे रहता है। ठीक है, आपके टॉप मोस्ट पे रहता है सबसे ऊपर। Next question, what is the term used for normal respiratory rhythm and depth. एक पेशेंट में नॉर्मल रेस्पिरेटरी रिदम भी है और डेप्थ भी है, तो उस टर्म को हम क्या बोलेंगे? आपका right answer option number A, eupnoea, eupnoea. Okay, next question, which of the following is appropriate nursing intervention for a patient with terminal illness who is passing through the acceptance stage. यहाँ बोला गया है एक पेशेंट जो कि टर्मिनल इलनेस में है, जो कि एक्सेप्टेंस वाली स्टेज के स्टेज से पास हो रहा है, और इस टाइम पर अप्रोप्रिएट नर्सिंग इंटरवेंशन क्या रहने वाला है, जो कि नीचे चार ऑप्शन में दिया गया है। Allow the patient to cry, encourage restricted visiting, explain the patient what is being done, ये being around thorough and not speaking. आपका जो राइट आंसर है वो है option number D. Next question, electroconvulsive therapy, जिसको हम बोलते हैं ई सी टी, ठीक है, इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी जो कि फर्स्टली इंट्रोड्यूस करवाई गई थी by the Carletti and Binney, जो कि ऑप्शन नंबर बी आपका राइट है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Next question, the following are the true about the retraction except one. अब बोला गया है the following are true, इनमें चार ऑप्शन में से एक्सेप्ट वाला क्वेश्चन आ चुका है। चार ऑप्शन में से बोला गया है जो आपके पास चार ऑप्शन है उसमें से कोई एक ऑप्शन जो है ट्रू नहीं है अबाउट रिट्रैक्शन। चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, जिसमें कि बोला गया है, देखिए मैं आपको समझाती हूँ अभी रिट्रैक्शन के लिए क्या क्या ट्रू है, ये ये और ये, ये ट्रू है, और बाकी जो ऑप्शन नंबर बी है वो ट्रू नहीं है, इसलिए एक्सेप्ट वाले क्वेश्चन में ये आ रहा है। तो आपका right answer option number B है, because retraction में क्या होता है, मसल फाइबर जो है परमानेंटली शॉर्ट हो जाते हैं। स्पेशल प्रॉपर्टी जो होती है अपर यूट्राइन सेगमेंट की, ठीक है, रिट्रैक्शन में इन्वॉल्व होती है, और जो इफेक्ट्स होता है homeostasis after the separation of placenta. But यहाँ पे लिखा है ऑप्शन नंबर बी में progressive and intense during the first stage, this is not true about retraction. ठीक है, next question, Delusion is a disorder of, अब डिल्यूजन साइकेट्रिक का क्वेश्चन है ये। Delusion is a disorder of perception, thought, orientation and memory. आपका right answer option number A, sorry option number B, thought. Thought का ये डिसऑर्डर है delusion. Next question, the Simpson grading is used to assess the completeness of surgical removal of. जो सिम्पसन ग्रेडिंग है, ये सिम्पसन ग्रेडिंग किस यूज किया जाता है क्या असेस करने के लिए? The completeness of surgical removal of meningiomas. ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट है। And next question is the cardiac failure is the most likely in the pregnancy. जो कार्डियक फेलियर जो मोस्ट लाइकली प्रेगनेंसी में होता है, ठीक है, किस टाइम पर होता है एग्जैक्ट यह पूछा गया है। कार्डियक फेलियर, चार ऑप्शन आपके सामने हैं, thirty two weeks, first stage of labour, third stage of labour and fourth stage of labour. आपका right answer option number D है, फोर्थ स्टेज ऑफ लेबर में जो मोस्ट लाइकली प्रेगनेंसी में क्या होता है, कार्डियक फेलियर की कंडीशन होती है। ठीक है, next question, the test which is used to detect the hip instability. Hip की इंस्टेबिलिटी को डिटेक्ट करने के लिए कौन सा चेक टेस्ट किया जाता है? बार्लो टेस्ट, जो कि यूज़ किया जाता है हिप की इंस्टेबिलिटी को चेक करने के लिए। Next question, the common gynaecology common gynaecological cause of retention of urine. Urine retention का जो गायनेकोलॉजिकल कॉमन कॉज है वो क्या है? ऑप्शन नंबर ए आपका राइट है, वेजिनल ऑपरेशन। जो भी वेजिनल ऑपरेशंस होते हैं उसके बाद जो गायनेकोलॉजिकल प्रॉब्लम क्रिएट होती है वो ये होती है रिटेंशन ऑफ यूरिन। ठीक है, the next question, the softening of cervix during the pregnancy. Pregnancy के टाइम पे जो सॉफ्टनिंग ऑफ सर्विक्स है उस साइन को हम क्या बोलते हैं? आपका right answer option number B है, गुडल साइन। ठीक है, Goodell sign option number B में आपको दिख रहा होगा, गुडल साइन जो है सॉफ्टनिंग ऑफ सर्विक्स है ड्यूरिंग the pregnancy, ये आपका राइट आंसर है। आरएमएल और एसजीपीजी के लिए जो आज की क्लास है कंप्लीट हो चुकी है थर्टी क्वेश्चन के साथ। I hope आपके ये जो शानदार क्वेश्चन हैं और जितने भी एमसीक्यूज़ है आपका जो कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। आ, मैं उम्मीद करती हूँ आपका आरएमएल और एसजीपीजीआई लखनऊ का एग्जाम काफ़ी अच्छा जाए। ठीक है, आप काफ़ी अच्छा स्कोर करें। Thank you so much दोस्तों वीडियो को एंड तक देखने के लिए। ऐसे ही आगे बढ़ते रहना, पढ़ते रहना दोस्तों। ठीक है, रुकना मत, हार मत मानना। तब तक के लिए good bye and take care.